Hello children, welcome to Gyanvi GJ channel. Algebraic expression की जो सीरीज हमारी चल रही है जिसमें हमने कॉन्सेप्ट्स क्लियर करे, फिर ऑपरेशंस हमने स्टार्ट करे, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, अब हम, म, करेंगे मल्टीप्लिकेशन। तो let me start multiplication on algebraic expressions. तो अब मल्टीप्लिकेशन सबको पता है, multiply two multiply by two is equal to four, इस तरीके से। पर अब हम वेरिएबल्स के साथ मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, उसके लिए हमें दो रूल हमेशा याद रखना है। फर्स्ट रूल तो हमारा ये है कि minus multiply by minus is always plus, plus multiply by plus is always plus, and minus multiply by minus, sorry, plus is equal to minus and plus multiply by minus is minus. So अगर हम माइनस से माइनस को मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस आता है, और अगर हमारे दोनों डिफरेंट नंबर्स हैं, दोनों प्लस और माइनस अलग-अलग हैं, तो हमारा हमेशा आंसर आएगा माइनस में, और अगर दोनों सेम है तो हमेशा आंसर आएगा हमारा प्लस में। तो ये रूल बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। मतलब minus into minus is always plus, and plus into plus is always plus, minus into plus is minus and plus into minus is minus. तो ये रूल याद रखना है, हर मल्टीप्लिकेशन में आपको ये काम आएगा, इंटीजर्स में भी और Algebraic Expression में। अब सेकेंड रूल हमारा है कि हमें एक्सप्रेशन दिया है ए का पावर m multiply ए का पावर n, तो आप डायरेक्टली m into n नहीं करेंगे, इसमें a लिखेंगे क्योंकि ये बेस हमारा सेम है, ये हमारे बेसेस हैं a और वो सेम है, तो जो पावर्स हैं इनके, जो ये पावर्स हैं ये ऐड हो जाते हैं, मतलब हम m plus n कर देंगे। हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे हमने 2 का पावर 4 लिया एंड मल्टीप्लाई 2 का पावर 3 लिया, तो आप 2 और उसका पावर हो जाएगा 4 प्लस 3, मतलब 2 का पावर 7, मतलब हमें 2 को 7 टाइम्स मल्टीप्लाई करके इसका आंसर निकालना है। तो ये हमारा सेकेंड रूल था और ये हमारा फर्स्ट रूल था, और आप इन रूल्स को हमेशा हमेशा याद रखो। अब हम स्टार्ट करते हैं मल्टीप्लिकेशन ऑफ मोनोमियल्स। मोनोमियल्स क्या होते हैं? जिसमें सिंगल टर्म आता है, मतलब हमारा जो भी है उसमें सिंगल टर्म है। हमने टर्म्स पहले कॉन्सेप्ट में पढ़ा था, तो सिंगल टर्म मतलब जैसे हम एग्जाम्पल लेते हैं सिक्स ए बी, ये एक सिंगल टर्म है। फिर हमारा आ गया एट ए स्क्वायर बी, ये एक हमारा टर्म है। तो जिसमें सिर्फ सिंगल एक टर्म होता है वो होते हैं मोनोमियल्स। मोनो मीन्स सिंगल। तो हम पहले सिंगल मल्टीपल, मल्टीप्लिकेशंस करेंगे, फिर हम उसको बड़ा करेंगे। तो अब जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया सिक्स ए बी मल्टीप्लाइड बाय, क्वेश्चन में दिया रहता है कि multiply six A B by four B, तो हम ऐसे इसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो कैसे मल्टीप्लिकेशन होगा, सिक्स ए बी लिखेंगे हम फोर बी। अब वेरिएबल से वेरिएबल का मल्टीप्लाई और कांस्टेंट से कांस्टेंट का मल्टीप्लाई, तो हम नंबर्स ले लेते हैं, six multiply by four, multiply का साइन, फिर ए, ए के साथ यहाँ पे कोई नंबर नहीं है तो जस्ट राइट ए। अब यहाँ बी है और ये बी है, तो हमने पहले उसमें पढ़ा था क्या होता है फॉर्मूले में, ए एम प्लस एन, तो उसमें क्या है बी वन प्लस वन, यहाँ पे वन प्लस वन आ जाएगा, तो क्या हो गया सिक्स फोर ज़ा twenty four and A B square, one plus one is two, तो ये हमारा आंसर हो गया। तो हम एक और क्वेश्चन करते हैं, five A B square C cube multiply by seven A square B C. यहाँ पे बाय लिखा रहता है, बाय का मतलब उसको मल्टीप्लाई करना है, तो हम इक्वल टू का साइन लगाएँगे, फिर फाइव मल्टीप्लाई बाय सेवन, एक ब्रैकेट ले लीजिए अगर समझ में ऐसे और इजी पड़ेगा, फिर a multiply by A square, फिर B square multiply by B, यहाँ पे अगर मैंने साइन नहीं लगाया तो भी ये मल्टीप्लिकेशन रहेगा, एंड फिर अगर C cube multiply by C, तो यहाँ सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, ए का पावर थ्री हो जाएगा, बी का पावर थ्री हो जाएगा क्योंकि टू प्लस वन थ्री, सी का पावर फोर हो जाएगा क्योंकि थ्री प्लस वन फोर। तो ये हमारा आंसर हो गया। इस तरीके से हम सारे सम्स कर सकते हैं। एक दो डिफिकल्ट क्वेश्चंस भी मैं लेती हूँ। अब हम ये क्वेश्चन ले रहे हैं, इसमें minus eight multiply by three multiply by minus one by six आएगा, और multiply by a multiply by a square and multiply by b square multiply by b and c. तो डायरेक्टली अपन आंसर लिख सकते हैं। इसको हम कट कर लेते हैं टू से, तो ये आ जाएगा हमारा फोर और यहाँ थ्री, थ्री से थ्री ये कट हो गया, तो minus into minus is plus four and a cube b cube and c, ये आपका आंसर हो गया। मैंने ये दो क्वेश्चंस दिए, आप इसे प्रैक्टिस करें। और अब हम एक क्वेश्चन लेते हैं जिसमें मल्टीप्लाई करना है और उसे वेरीफाई करना है कि जो हमारा आंसर हमने निकाला है वो सही है या नहीं है। तो मैं एक क्वेश्चन लिखती हूँ, ये हमारा क्वेश्चन है और हम इसे सॉल्व तो नॉर्मल जो हमने अभी तक करा है वैसे हमने इसको सॉल्व कर लिया है। बस अब हमें ये जो वैल्यूज हैं ये इसमें पुट करना है। तो अब हम पुट करते हैं। इसमें हम लेफ्ट हैंड साइड भी वैल्यू पुट करेंगे और right hand side. Left hand side क्या है, ये जो क्वेश्चन है हमारा, ये हमारा जो क्वेश्चन है ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड हो गया, राइट हैंड साइड हमारा ये आंसर हो गया। दोनों में हमें वैल्यूज पुट करना है। अब जैसे हमारा क्वेश्चन में था minus four by three x, x की वैल्यू क्या है टू और वाई की वैल्यू क्या है वन और वन का पावर थ्री। फिर उसको या तो आप अलग-अलग एक्सप्रेशन में पुट करके देखें या फिर आपने मल्टीप्लाई जैसे करा है वैसा का वैसा हम कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा सिक्स बाय सेवन, फिर अगेन x की वैल्यू क्या है टू का पावर स्क्वायर इंटू वन। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा सिक्सटी फोर बाय सेवन। अब हम राइट हैंड साइड में भी वैल्यू पुट करेंगे। राइट हैंड साइड में हमारा एक्सप्रेशन आंसर जो आया था वो था minus eight by seven x cube y four. तो अब हमारा minus eight by seven x cube मतलब टू का पावर थ्री एंड वाई का पावर फोर मतलब वन का पावर फोर। तो हम इसको भी सॉल्व करेंगे तो हमारा आएगा minus sixty four by seven. तो हमारा आर एच एस और एल एच एस इक्वल आ गया, मतलब हमने जो वैल्यू फाइंड आउट करी है वो दोनों में सेम आने से हमारा क्वेश्चन सही है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe Gyanvi GJ channel. और इसके आगे का मतलब मोनोमियल से बाइनोमियल का मल्टीप्लाई एंड बाइनोमियल से बाइनोमियल का मल्टीप्लाई हम और नेक्स्ट वीडियोस में लेकर आएँगे। So thank you for watching और प्लीज प्लीज डू प्रैक्टिस। रोज के रोज आप पांच क्वेश्चन रोज करें तभी अच्छा रहेगा। Okay, bye, meet you soon.